हेलो गाइज, आई हम उतकास, इंडियो और वाचिंग इट्स उतकर्स के और इससे पिछली वीडियो में मैंने आपको सुमो SEO टूल्स इस वेपसाइट का कम्प्लीट सेट अप बताया था आपको कैसे इसको सेट अप करना है अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो आप टूल पर जब आते हैं और यहां पर आपको टूल पर जब सर्च करना पड़ता है यहां पर टूल को यूज करते हैं आप तो यहां आपको यह Missing Add-on का Error यहां पर सो करता है तो इसको कैसे फिक्स करना है उसके बारे में चलिए जानते हैं तो इसके लिए आपको यहां आपके जो root directory है जहां आपने files को upload किया था वहाँ पर आना है public html का जो folder है और यहाँ पर आपको एक file upload करनी है जो folder में second file थी sumo su tools addons इस folder को आपको यहाँ पर upload करना है और upload करने के बाद में आपको यह folder open कर लेना है यहाँ पर मैंने upload किया हुआ है और इसको यहाँ से open करेंगे तो आपको यहाँ पर files मिलेंगी और आपको यह जो इस folder को open करना है और यहाँ पर जब तक आपको classes folder यह ना मिल जाए यहाँ पर आपको आजाना है और इस folder को आपको यहाँ से move कर लेना है अभी आपको यहाँ public html जो है फाइल यहां पर आपको select करना है और इसके बाद में इसको open करना है और वापस आपको components वाले folder को open करना है अभी यहां पर आपको app वाले folder को open करना है और यहां पर इस folder को move कर देना है जो अभी अपने select किया था और इसके बाद में आपका काम हो चुका है चलिए अभी देखते यहां पर आप दीख सकते हैं कि जो यहमारा टूल है वो काम कर रहा है असानी से एक वर्डपेस वेपसाइट नहीं है यह तो यहां पर आपको दिख रहा है तिस नौट इस अपियर अवर्ट उ प्र एट तो इस तरीके से आपका टूल वर्क करने लगेगा चलिए हमको दूसरा Toruju एक open करके देखते हैं वो देखते हैं कि वर्क कर रहा है या नहीं यहां पर हम सेकेंट टूल सर्च कर लेते हैं पर एटकेंस कैLKULATEUR को ही उज़ कर लेते हैं और यहां पर आपको भी हम से कर लेते हैं कि क्या अगर आपको कोई भी इरर आती है तो मैं आपको इसके डौकमेंटेंशन का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा वहां से आपको ऐर जो सेलिशन है वहां से आप fix कर सकते हैं तो आई होप आपको सारी steps ये अच्छे से समझ में आए होंगी और आप अभी addons file को add कर लेंगे अपनी जो folder है वहाँ पर और उसके बाद में आपके जो सारे tools है वो इसानी से work करने लगेंगे चैनल को subscribe नहीं किया है तो चैनल को subscribe कर लीजिए और वेल आइकन को वाल पे select कर दीजिए जिससे कि हमारे सारी वीडियो के notification आपको तुरंत मिलते रहेंगे जैसे हम कोई वीडियो upload करते हैं